नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त मिथिलेश factz knowledge के अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं एक ऐसे झील के बारे में कि इस झील में जाने वाला अभी कोई भी इंसान वापस नहीं आया है। तो इस झील, इस वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, क्योंकि इसी तरह से हम factz knowledge आपके लिए हमेशा से लाते रहते हैं और जब भी आपको हम वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन तुरंत चला जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अब। तो दोस्तों, दुनिया अनेक रहस्यों से भरी पड़ी है। इसी कड़ी में हम आज आपके लिए एक ऐसी झील के बारे में एक वीडियो बनाए हैं जहां लोग जाने से डरते हैं और मान्यता है यहां जो भी जाता है वो कभी लौट के नहीं आता है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें और जानें इस खतरनाक झील के बारे में, इस रहस्यमयी झील के बारे में। तो यह जो झील है भारत और म्यांमार की सीमा के बीच में स्थित है। इस झील को नावांग यांग झील के नाम से भी जाना जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जब जापान के सैनिक यहाँ से गुजर रहे थे तो वे सारे के सारे सैनिक मारे गए थे इसी झील में गुजरने के दौरान। तो लोगों में यह डर ना फैल जाए कि यह झील बहुत ही खतरनाक है, इसीलिए वहाँ के लोगों ने यह बहाना बनाया कि ये जो सैनिक मरे हैं सब इसी बीम, एक बीमारी की वजह से मरे हैं और इस बात को दबा दिया गया कि यह झील कितना खतरनाक है। इसके अलावा यहाँ और भी लोग गायब हुए हैं जिसकी वजह से इस झील को लोग खतरनाक भी कहते हैं और इस रास्ते से आने वाले लोगों के लिए यहाँ से आना जाना बंद कर दिया गया है। काफ़ी विमान भी यहाँ गायब हो चुके हैं। विशेषज्ञों की माने तो यहाँ के एरिया में एक जहरीली गैसेस होती है जिसकी वजह से लोग मर जाते हैं और वही यहाँ के स्थानीय लोगों के अनुसार काफ़ी साल पहले इस झील में काफ़ी बड़ी मछली मिली जिसको मार दिया गया था और सभी गांव के लोगों को दावत के लिए बुलाया गया, लेकिन एक बूढ़ी औरत और उसकी पोती को नहीं बुलाया गया था उस दावत में, जिसकी वजह से उन्होंने इस गांव को श्राप दिया और वे दोनों वहाँ से वहाँ से चली गई और बाद में पूरा गांव उसी झील में डूब गया। और मानते हैं कि आज भी यहाँ उस श्राप का असर है कि उस झील से जो भी गुजरता है वो मारा जाता है। आपको क्या लगता है दोस्तों कि यह सच है या महज एक अफवाह है? तो इस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा तो आप हमें लाइक करें हमारे वीडियो को और कमेंट करें दोस्तों और अपने दोस्तों में शेयर भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लें, क्योंकि इसी तरह के हम factz knowledge आपके लिए हमेशा से लाते रहते हैं। तो आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं दोस्तों। Thanks for watching.